हेलो दोस्तों यह एमाजोन का एक हमारा नहीं उपाशल आ गया है इसमें हमने मंगवा है था इंफिक्शन मीरर और एक मेगनेटिक स्टीक और एक मेगनेटिक बाउल है तो चलो इसको अन्बोक्स करते है वेसे तो मैंने इसको पहले खुल लिया है देखने के लिए कि प्रोड कुछ इस सट्वींग में आता है और यह इसको दोर दिया है हदर बादि मैं तो 5 dwarf के मेंगनेट वाला ऊंटम्रम है यह में स्तील मीरर है कि एक टीन चीज किस तरीके से हमारे काम में आते हैंममें आपको बताता हूँ यह मेगनेटिक स्टीक है अमारी इसकी लिए थापको में करीबन इतनी लंबी है यह मेगनेटिक स्टीक और मेगनेट पावर भी बहुत अच्छा है इसका देख लीजिए अब इसका इस्तमल हम लोग कहीं वे अगर पेचकस गिर गया है छोटा मोटा पेचकस पी यह उठा लेता है मैंने देखा है या फिर स्क्रू नट बॉल्ल वगएरा सब निकाल लेता है और यह इंस्पेक्शन मीरर है इसका भी लेंथ अच्छा है इतना तो हमको चाहिए इससे हम फ्लेरिंग के पीछे देख सकते हैं यह देख लो मेरा हाथ दिखता है साहद आपको इसे हम फ्रेरिंग के पीछे बॉबल्स लगा के देख सकते हैं ली कैसे या कुछ है या फिर किसी के पीछे कुछ देखना है अभी कोई क्या चीज छू रही है निकल पाएगी नहीं निकल पाएगी तो यह बेजिक थोड़ा बड़ा वाला आता है पर हमने यह छोटा वाला व प्रेंट कि बड़ा मिरर जा सके ऐसी का भी काम करते हैं तो ऐसी और एच वी एसी में कहीं जगा तंग हुती है जहाँ पर बड़ा मिरर नहीं चाह शकता है इसलिए हमने यह चोटा वाला बंगवाया जो एफिसेंस है यह आपको फोकेट में भी आसानी से आ जाएगा फोके कि हम एडिटिंग वगेरा नहीं करते हैं प्यूर वीडियो ही आपको सेंड करता है इसकी वज़ा से आपको आवाज और हमारी कई मिस्टेक भी आपको मिल जाएगी यह मेगनेटिक है यह इसका कवर है देखेजिए इसमें बड़ा सा मैगनेटर चिपकाया हुआ है इसलिए ज़रूरी है कि कहीं हम एसी पर काम करते हैं साइड में तो कहीं बार हमको यह चिपका ना पड़ सकता है तो देख लिजाए मेरे पास जाली है एक मिनिट इसको खोल लिया मैंने यह देख लिए यहां पर चिपक गया है इस तरीके से हम स्कुरू अगर भी चिपका सकते हैं तो हमको यह संबालना नहीं पड़ेगा और आशानी से हमारा वर्पी हो जाएगा निकल भी जाता है और मेगनेट बहुत अच्छा है इसका और यह सानी है कि यह कुछ निकल के घ तो आज के वीडियो में सिफितना ही हम ना तो एडिटिंग करते हैं हमारी हिंदी थोड़ी सी वीख है तो उसकी वज़े से कई बार कुजराती के कोई सब आपको मिल जाएंगे हम बैसिक कुजरात से हैं थांक्यू फॉर वाचिंग प्लिस सब्सक्राइब और लाइक वीड कमेंट वोक्स में मेरे को कमेंट कर सकते हैं कि अगला टॉपिक इस पर बनाए है थैंक्यू